एक हमारे दोस्त ने अपनी दिल की परिशानी शेयर की है कि उनकी वाइफ उनके माबाब से उल्टा सीधा मोलती है रिस्पेक्ट नहीं करती है गुसे में बत्तिमीजी से बात करती है अपने सास ससूर से ऐसे कंडिशन में मैं क्या करूँ? उनका पूछना है आवाजें सुनते हैं जब हम लोग तो हमारे गले में से वाइब्रेशन निगलती है और बाहर उसकी आवाज सुनाई देती है कहीं न कहीं कमपन होना चाहिए कहीं न कहीं फ्रिक्शन होना चाहिए तभी आवाज निकल के आती है दो लोग के बीच में एक वाइफ आपकी वाइफ और आपके माता पिता मतलब वाइफ के सासर इन दोनों के बीच में या तो जब साथ में लोग रहते हैं या तो दोस्ती होगी या तो दुश्मनी होगी because static relationship नहीं होता कहीं पर भी दोस्ती तब होगी जो लोग एक दुसरे को समझेंगे एक दुसरे को समझने की कोशिश करेंगे और feel करने की कोशिश करेंगे एक दुसरे की जरूरते हैं चाहे physical जरूरत हो चाहे psychological जरूरत हो लेकिन जब ये नहीं होगा तब हम एक दुसरे को नहीं समझ पाते हैं तो हम एक दूसरों को यूज करने की कोशिश करते हैं डॉमिनेट करने की कोशिश करते हैं और वही डॉमिनेशन में फ्रिक्षन होता है कुछ लोग होते हैं जो दबा लेते हैं अपने आपको जहल लेते हैं लेकिन धिमी धिमें अंदर अंदर उनकी आत्मा पर जाती है। बहुत सी बहुएं इस तरह की जिन्दगी जीतिये हैं। बहुत बार ऐसा होता है कि बहुएं साससुर को चुकी बुड़े हैं तो उनको डॉमिनेट कर देते हैं। तो उस कंडिशन में साससुर बहुत वीक होते हैं, कमजोर होते हैं जहेल जाते हैं। लेकिन जब दोनों ही अपने अपने में स्ट्रॉंग होते हैं, साइकलोजिकली स्ट्रॉंग होते हैं तो गिवप नहीं करते हैं। और उस condition में, जैसे आपने कहा, उल्टा सीधा बोलना होता है, ये friction का result है, ये misunderstanding का result है, इसमें आप कुछ नहीं कर सकते, मैं कुछ नहीं कर सकता, लेकिन आप अपने ले कुछ कर सकते, आपको अपने आप से तठस्त हो करके, उन दोनों से अलग हो करके देखना होगा, कि इसमे आपका कोई रोल है ही नहीं, जब कोई किसी को नहीं समझ पाता, तो दूसरा नहीं समझा सकता, अगर मेरी वाइफ, मेरे बाब आपको नहीं समझ पाती, तो मैं उसको समझा नहीं सकता, क्योंकि clarity आती है अपने आप, वाईसे वरसा, अगर मेरे बाब आप मेरी वाइफ को नहीं समझ पाते तो समझाया नहीं जा सकता अपनी आपको इस परिस्तिती से निकालिए अपने मन में एक आइडियल लेके मत चलिए कि रिलेशन्शिप ऐसा होना चाहिए एक शांत घर होना चाहिए एक खुबसूरत परिवार होना चाहिए सब प्यार समझ जसे के साथ होना च यह लेकिन वो तब होगा जब दो लोगों के बीच में गहरी अंडिस्टैंडिंग होगी गहरी समझ होगी सेंसिटिविटी होगी जब आदमी अप्रशब्द बोलता है जब किसी को बत्तमीजी से बात करता है तो वो एक्चुली हर्ट करना चाहता है चोट पहुंचाना चाहत नहीं पहले मुझे लता था कि यह यंग बच्चे लड़कियां अपनी सास को अपने ससुर को क्यों उल्टा जवाब देती हैं लेकिन जब मैंने अब्जर्व करना शुरू किया तो मैंने देखा कि यह केवल रिप्लाई कर रही हैं रियाक्ट कर रही हैं रिस्पॉंड कर र सुने ध्यान से अपने मावाप को भी ध्यान से सुने अपनी वाइफ को भी ध्यान से सुने और उनको साफ साफ कह दे इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता अगर आप एक दूसरे को नहीं समझ पा रहे हैं तो मैं कुछ करी नहीं सकता हाँ मैं प्रॉमिस कर सकता हूं कि मैं आपको कोई बत्तेमिजे से बात नहीं करूँगा अपने वाइफ को बोल सकते हैं कि मावा आप मेरे जो कर रहे हैं उसमें मैं involved नहीं हूँ मैं तुम्हें उनका agent बनकर कुछ नहीं करूँगा तुम्हें जो ठीक लगता है मैं तुमको support करूँगा अगर बहुत ही violent हो जाती है आपकी family की condition के मारपीर तक बात आ जाती है तो मैं तो आपको यही सलादूँगा कि आप फिर अपने घर को अलग कर दीजिए कहीं अलग किराय का मकान लीजिए ताकि 24 गंटे एक दूसरे को देख करके यह चोट और दर्द और मारपीर की नौबत ना आ जाए लेकिन जहां तक जुबानी बात है इसमें से आप बाहर निकल जाएए जितना आप खुद शान्त हो किरके इन लोग को ध्यान से देखेंगे उतना ही possibility हो पाएगी कि आपकी शान्ती आपकी गहराई उन लोगों को indirectly effect कर दे लेकिन मैंने कहां indirectly ऐसा मत सोचीगा कि आप खुब शान्त हैं तो उसे कोई चमतकार हो जाएगा और आपकी वाइप और आपकी माता-पिता की बीच में खुब कहरी दोस्ती हो जाएगी ऐसा नहीं होगा बेटा उनकी बातचीत नहीं सुनता वही condition यहाँ पर भी आती है कि बेटा अपने पिता से बत्तमीजी से बात करता है बोलते हैं मैं उसे अदोस्ती करने की कोशिश करता हो लेकिन मेरा बेटा मेरे साथ बैठना में नहीं चाहता क्यों नहीं बैठना चाहता? friction है responses देंगे, आप उल्टा जवाब देंगे अपने मन के violences को देखिए क्या आपके मन में गुस्सा आ रहा है आपकी वाइफ के प्रती क्योंकि आपने अपनी वाइफ की कम्प्लेन की है कि मेरी वाइफ मेरे माबाब को उल्टा जवाब देती है क्या आपने माबाब को ध्यान से सुना है कि माबाब कैसे शब्द यूज़ करते है अपकी वाइफ से या आपको लगता होगा कि पेरिंट्स हैं तो ये तो उनका अधिकार है कि वो बच्चों को डाट सकते हैं, मार सकते हैं कि उनका पाला पोसा है अधिकार वाइलन्स का किसी को भी नहीं है हम जानवर नहीं है हम अनिमल्स नहीं, अनिमल्स में ऐसा होता है कि उनको भोक लगते हैं, तो अपने बच्चों को खा जाते हैं लेकिन हम हम humans हैं हमारे इंदर में जो possibilities हैं वो इस तरह की animalistic instincts के beyond है तो उपने parents को prime करिए prime मतलब उनको indirectly समझाने की कोशिश करिए कि देखो आज का जो जो जमाना है वो freedom का जमाना है और कोई भी लड़की जो बाहर के घर से आएगी किसी और के परिवार से आएगी वो आपसे प्यार क्यों करेगी वो इसलिए क्योंकि उसने शादी कर लिए आपके बेटे से अगर आप respectfully बात नहीं करेंगे तो आपसे respectfully बात नहीं करेंगी simple give and take है अगर आप पडोसियों से बात करते हैं आपके घर में कोई महमान आता है अगर आप उसे बत्तिमीजी से बात करेंगे तो आपको बत्तिमीजी से बात करेंगे तो शायद आपके घर में आया आना नहीं चाहेगा ठीक यही चीज उनको भी समझना होगा कि अपनी बहु के साथ जबर्जस्ती का साससुर का relationship बनाने के बजाए एक artificial outsider के जैसा relationship बनाए एक महमान की तरह जिसे एक महमान को हम अच्छे तरीके से treat करते हैं तो बनाए मुश्किल है जिसके प्रती कुस्सा है क्रोध है उसको महमान और respect और यह स्पेक्ट और यह चीजे देना possible नहीं लगता क्योंकि अंदर में धेर सारी expectations भरी होई है एक बहु को ये करना चाहिए बहु को ऐसे सेवा करनी चाहिए बहु के तो यह सारे काम एक list है पता है साससुर के पास कि एक बहु को कैसे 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 behave करना चाहिए जब आपके पास list है तो उधर बहु के पास भी list है कि हमारे साससर को कैसे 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 behave करना चाहिए उसमें भी आसपास से लिया होगा आपने भी list पुराने जमाने से ले रखी है तो ये जो expected reality और पीछे roles ये चार लोगों को आप जो जूनने की कोशिश कर रहे हैं तो reality है कि ये दुने दुसरे को पसंद नहीं करते और एक expectation है कि ये दुने दुसरे को पसंद करना चाहिए ये ये काम करना चाहिए तो expectations को हटाइए उनको बोले मता जी पिता जी reality ये है कि ये आपको पसंद नहीं करते वाइफ को बोले नहीं create कर सकते हैं, कि एवल priming कर सकते हैं, कि people all people are strangers आपने देखा है कभी बस में चले जाएए आपके जेब से रुमाल गिर जाए या कोई समान गिर जाए तो सामने वाल अगर उठा के दे देता है, जो आप से unknown है तो आप उसको thank you बोलते हैं और वहें पर आपकी जान पहचान का आपकी वाईब आपके कोई साथ में हैं, अगर वो आपका समान उठा के लिए तो आप कहते हैं, तुम कितने आलसी हो, तुम उठा के लिए तो वो जो एक stranger के लिए thank you की feeling थी अपने जान पहचान के लिए एक उस्से की feeling है, क्यूं? अपने expectations को देखिए कि आप अपने वाईब से कितना साथा expect करते हैं, उसे बहू का रोल expect करते हैं, आपके parents भी यही करते हैं, मैं आपकी वाईब की तरह दारी नहीं कर रहा हूँ, मैं देख रहा हूँ, friction जब खतम होता है, जब अंदर से गुसा खतम होता है, तभी प्यार आता है, जब तक source है, अंदर में violence का, anger का, तब तक प्यार नहीं आ सकता, जब तक कड़वाट है अंदर, तब तक प्यार कहां से आए, प्राइम करिए, reality दखाईए एक दूसरे को, कि जब प्यार नहीं है, तभी प्यार के लिए आप कुछ extra effort डालेंगे, जाइए, बाहर से कुछ खरीद कर लाइए, कुछ अच्छे बोल बोलिए, आप बोलिए, बोलो नहीं बोल सके, नब बोले, लेकिन आप बोलिए, और सबसे important यह है, कि आप अपने मैंने अपने आपको खूब एनरजी कठा करके, अपने घर परिवार से अग्दम अलग करके, mentally अलग करके, physically अलग करके, पहले अपने आपको जिनुगा में डाला, जिनुगा जब मेरी कहरी प्रैक्टिस में उतर गई, तब मैं देखता हूँ कि मेरे आसपास घर में भी बड़ी शांती है थैंक्यू करके, जिनुगा जब में अलग करके, जिनुगा जब शांती है अपने WBX जॉइंड नहीं किया है, तो बहुत जल्दी जॉइंड कर लीजे, बिकॉज उसमें हम लोग इंडियन स्टार्टप्स के लिए बहुत ही धेर सारी और बहुत ही रेलेवेंट वीडियो लेकर आने वाले हैं किस तरह से बहुत धेर सारी फंडिग मिलती है कंपणीस को और किस तरह से इंडियन कंपणीस की मार्केट ग्रो होई और फ्यूटर क्या है इंडियन कंपणीस का? इसलिए मेरा आपको इंविटेशन है कि जो लोग भी स्टार्टप्स में और वेंचर्स में बिजनस में इंटरेस्टेड हैं WBX को जल्दी से जल्दी जॉइन कर लें अगर आपको ये मन में उठता है कि क्या पास्ट लाइफ होते हैं अपके सारे आइडियास को चेंज करके हमेशा हमेशा के लिए आपको इत नहीं क्लरेटी देगा पास्ट लाइफ के बारे में और सोल्स के बारे में छोट catchesचोटे डिसिजन को लेने से पहले आपको ये जानना होगा कि हमारा माइन्द मैं लेते कैसे है क्या है वो factors जो हमको जवर्स्ती force करते हैं लेकि लिएको पता ही नहीं चलता वो है हमारे अंदर में अगर अपने decisions को ठीक करना है जिंदेगी भर के लिए छोटे चोटे और साड़े बड़े decisions को तो you should join our BDM सबसे powerful spiritual program इस समय अगर online कोई है तो that is Zanuga Basic Course और वो इसलिए क्योंकि ये आपका अपना course है इसमें मैं आपको पढ़ाता नहीं हूँ मैं आपका गुरू नहीं हूँ आप अपने खुद के teacher हैं इसलिए you should join Zanuga Basic Course अगर आप बहुत seriously अपने spiritual path पर आगे बढ़ना चाहते हैं अब तो आपको पता ही चल गया होगा awareness की कितनी value है अगर नहीं पता चला है तो now जो code से हमारा वो जोइन करके आप सारी की सारी चीज़ें जान सकते हैं awareness के ब्रह्मचर्य और parenting के उपर अगर आपको गहराई से कुछ सीखना है तो you should join SPMT